Hey everyone, welcome to Arts Study Made Easy. तो हमारी क्लास सेवेंथ की Geography सीरीज़ चल रही है, जिसमें हम class7geography NCERT को डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारी इसी सीरीज़ में आज हम पढ़ रहे हैं chapter number seven, human environment, settlement, transport and communication. इस चैप्टर का आज हमारा lecture 3 है। अगर आप हमारे पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिएगा। और हाँ, अगर आपको हमारे लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से पीडीएफ्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के लेक्चर को। तो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे हमारा टॉपिक जो कि हमारे इस चैप्टर का सेकेंड टॉपिक है, वो है Transport. Transport अब होता क्या है, तो देखिए मीन्स ऑफ, मतलब ये एक तरह का ऐसा साधन है जो लोगों को और सामान को एक जगह से दूसरी जगह मूव करने में हेल्प करता है, ठीक। अब प-, पहले के लोगों को, पहले के जो ज़माने में लोग होते थे, अर्ली ह्यूमंस थे, वो ट्रांसपोर्टेशन या तो खुद पैदल चल के करते थे या तो फिर एनिमल्स को यूज़ करके, ठीक। अब वो, उनको ट्रांसपोर्टेशन के लिए कोई सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करता, करना पड़ता था। अक्सर आप देखे होंगे ये टीवीज़ वगैरह में ये दूत वगैरह जो रहते थे, ये लोग जब ट्रैवल करते थे तो घोड़े का यूज़ करके या तो फिर पैदल, अ, ट्रैवल करते थे बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस को, उसी की बात हो रही है। People had to walk and used animal to carry their goods. People जो लोग थे उनको चलना पड़ता था और वो अपने साथ जानवर लेके जाते थे। फिर उसके बाद क्या हुआ, अभी तो इतना चल रहा था, देन उसके बाद क्या हुआ, व्हील्स का, अ, व्हील्स का इन्वेंशन हुआ, अ, व्हील की खोज हुई, पहिया की खोज हुई। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन हमारा बहुत ही ज़्यादा ईजी हो गया। फिर धीरे धीरे करके हम और ज़्यादा डेवलप करते गए और आज की डेट पे हम बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हैं। मतलब पहले क्या होता था, लोगों को एक कंट्री से दूसरी कंट्री जाने में लगभग छः से आठ दिन लग जाते थे, ठीक। और आज की डेट में हम छः से आठ, सॉरी, छः से आठ दिन हम कम बोल दिए, महीने लग जाते थे लोगों को एक कंट्री से दूसरी कंट्री जाने में। आज की डेट में कुछ घंटों में ये काम हो जा रहा है, ठीक। और हाँ, यहाँ पे एक बात और इसमें कह रहा था कि भाई हम पहले तो एनिमल्स को यूज़ करते ही थे ट्रैवलिंग के लिए, आज भी लोग यूज़ करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक फ़ोटो में बता रहा है कि भाई हॉर्स कार्ट का यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे as a mode of transportation, ठीक। बग्गी का हो गया, पहले हम लोग बुलक कार्ट वगैरह भी यूज़ करते थे, अभी भी होते हैं कहीं कहीं। Uh, in the Andes mountain of South America llamas are used as are yaks in Tibet. तो ये एंडीज माउंटेन है साउथ अमेरिका का, वहाँ पे लामास करके एक एनिमल होता है, उसको यूज़ किया जाता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए। और जैसे कि हमारा जो याक है उसको तिब्बत में यूज़ किया जाता है, जैसे कि हमारे जो कैमल्स हैं उनको डेजर्ट में यूज़ किया जाता है। यहाँ पे बेसिकली बता रहा है कि भाई हम एनिमल को सदियों से यूज़ करते आ रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, Transport के लिए, as a means of transport हम यूज़ कर रहे हैं। The early traders from other countries use to take several months to reach India. अब यहाँ पे बता रहा है कि जो भी हमारे अर्ली ट्रेडर्स थे, जो बाहरी विदेशों के ट्रेडर्स थे, उनको कई महीने लग जाते थे इंडिया तक आने में। बट आज की डेट में अगर हमें इंडिया से कहीं और जाना है या कोई कंट्री से हमारे इंडिया में आना है, यहाँ पे एक एग्जांपल लिया है इंडिया टू यूरोप का। तो बाय द मीन्स हमारा जो आज की डेट में सबसे फास्टेस्ट मीन्स ऑफ Transport है वो क्या है, एरोप्लेन। उसकी वजह से हम छः से आठ घंटे में इंडिया से यूरोप जा सकते हैं। अब इसमें कह रहा है अर्ली ट्रेडर्स कहाँ से आते थे, या तो वो लैंड रूट से हैं या तो फिर वाटर रूट में। ये लाइन थी थोड़ा important. Modern means of transport thus saves times and energy. तो ओवरऑल ये जो हमने अभी पढ़ा इससे हम ये कह सकते हैं भाई मॉडर्न मीन्स ऑफ Transport जो भी हम डेवलप कर रहे हैं उससे क्या होता है, उससे हमारा जो टाइम है और एनर्जी दोनों बचता है, ठीक। अब यहाँ पे बेसिकली हमारे जो भी मीन्स ऑफ Transport हैं जो हम अभी पढ़े Transport टॉपिक में, उसको डिवाइड करें, उनको ब्रॉडली चार तरह के मीन्स ऑफ Transport में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से हैं? Roadways, waterways, airways, roadways, waterways, airways और रेलवेज, ठीक। बेसिकली चार हैं। तो अब हम एक एक करके इनको भी देखेंगे। आज हम देख रहे हैं सबसे पहले रोडवेज को। तो ये जो हमारा रोड है ये बेसिकली सबसे कॉमन है। अगर हम इनको देखें तो roads are the very basic means of transport. ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। मतलब अगर आपको छोटी डिस्टेंस, शॉर्ट डिस्टेंस भी ट्रैवल करनी है, even sometimes long distance travel करनी है, तब भी हम रोड का ही यूज़ करेंगे। अभी जो हमारी रोड है ये कच्ची भी होती हैं, पक्की भी होती हैं। कच्ची रोड को मेटल रोड कहा गया है और पक सॉरी पक्की रोड को मेटल रोड्स कहा गया है और कच्ची रोड को अनमेटल रोड कहा गया है। यहाँ पे आप फिगर 7.6 और 7.7 में आप देख सकते हैं। 7.6 बता रहा है मेटल रोड यानी कि पक्की रोड और 7.7 बता रहा है अनमेटल रोड, ठीक, कच्ची रोड को। अभी हम रोड को रोड के बारे में देखिए। अब यहाँ पे कह रहा है कि भाई the plains have a dense network of road. Roads have also been build in terrains like desert, forest and even high mountains. तो यहाँ पे बता रहे हैं कि जो हमारी प्लेन्स वाले इलाके होते हैं, प्लेन्स एरिया जो रहते हैं, उनके उनके पास बहुत ही ज़्यादा हाई नेटवर्क रहता है रोड का, क्योंकि भाई प्लेन एरिया ज़्यादा उसमें तोड़ फोड़ करना नहीं, सीधे रोड बनाते जाओ, इसलिए वो रहता है। पर यहाँ पे सिर्फ प्लेन की बात नहीं हो रही है, प्ले हमारी जो रोड है वो टेरेंस मतलब कोई ऐसे लैंडफॉर्म जैसे कि हमारा डेजर्ट हो गया, माउंटेन हो गए और भी फॉरेस्ट वगैरह, वहाँ पे भी हमारी रोड्स रहती हैं ऐसा। पर यहाँ प्लेन्स में थोड़ा आसानी होती है इनको बनाने में, बस इतनी सी बात है। Manali Leh highway in the Himalayan mountain is one of the highest roadway in the world. अब यहाँ पे बता रहे हैं कि जो हमारा मनाली से लेह वाला हाईवे है इंडिया में, हिमालयन माउंटेन में जो बना है, वो वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट रोडवे है, ठीक। हमारे जो वर्ल्ड का वो सबसे हाईएस्ट रोडवे है। रोड्स रोड्स बिल्ड अंडरग्राउंड। अब यहाँ पे बता रहा है कि भाई रोड को भी क्लासीफाई किया गया है दो टाइप में। जो हमारी अंडरग्राउंड रोड्स रहती हैं, जो नीचे रहती हैं ग्राउंड के, उनको हम सब बेस या अंडरपाथ कहते हैं, और जो कोई भी स्ट्रक्चर या ज़मीन से थोड़ा ऊपर उठ के रहती हैं उनको हम फ्लाई ओवर्स कहते हैं, ठीक। ब्रिजेस टाइप की रहती हैं थोड़ा, बट ब्रिज हमारा नदी वगैरह में बनता है, और ये फ्लाई ओवर्स जो है वो कोई भी स्ट्रक्चर के ऊपर में, मान लीजिए नीचे खूब सारे बिल्डिंग वगैरह, तो उनको काट के ऊपर से एक बना दिया गया ब्रिज टाइप का स्ट्रक्चर, वो हमारा फ्लाई ओवर होता है। अब ये डू यू नो में हम कुछ फैक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं, तो चलिए देखते हैं। There are several national and state highways in India. The latest development in India is the construction of expressways. हमारे इंडिया में कई तरह के नेशनल और स्टेट स्टेट हाईवेज़ हैं, ठीक। नेशनल हाईवेज़ को हाईवेज़ को हम लोग एन एच से डिनोट करते हैं। तो कई तरह के हाईवेज़ हैं हमारे इंडिया में, जिसमें से अभी अगर हम लेटेस्ट डेवलपमेंट की बात करें तो जो हमारा एक्सप्रेस वेज का कंस्ट्रक्शन हुआ है वो हमारा लेटेस्ट डेवलपमेंट है रोड में, मतलब रोडवेज के ट्रांस रोडवेज में as a means of transport में, ठीक। अब यहाँ पे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल की बात हो रही है, तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल ये मतलब बेसिकली हमारे इंडिया के चार पॉइंट्स हैं, जैसे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, ये चार मोस्ट सिटीज़ हैं। तो ये जो क्वाड्रिलेटरल है ये इनको कनेक्ट करता है, ठीक। एक आ, मतलब मान लीजिए दिल्ली से रोड गई, then Kolkata, Mumbai, Kolkata, Chennai and then Mumbai, और फिर मुंबई से दिल्ली। तो ये क्या फॉर्म कर रहा है, एक क्वाड्रिलेटरल। इसी को इसीलिए हम इसको, इस रोड नेटवर्क को हम द गोल्डन क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। इसमें बेसिकली हमारी चार सिटीज़ को कनेक्ट किया जाता है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता, ठीक। आज के लिए बस इतना ही, इसके आगे हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you for watching and stay tuned with us.